हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं लेकर आई हूँ एक ऐसा नाश्ता जिसे आप सुबह के नाश्ते में भी खा सकते हैं और इसे व्रत में भी खा सकते हैं। व्रत के लिए ये नाश्ता एनर्जी से भरपूर है और जितना ये टेस्टी है उतना हेल्दी भी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो इस हेल्दी और टेस्टी नाश्ता को बनाने के लिए गैस पर रखे एक कढ़ाई और इसमें हम डाल लिए हैं एक चम्मच घी। घी को गर्म होते ही इसमें हम डाल लिए हैं आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा और दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। साथ में हम डाल लेंगे एक इंच अदरक, इसे हम ग्रेट करके डाल दिए हैं, यानी कि कद्दूकस करके। और यहाँ पर हम ले लिए हैं करी पत्ता, तो इसे भी हम ऐड कर देंगे। अगर आप करी पत्ता और जीरा व्रत में नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और व्रत के लिए बना रहे हैं इसलिए हम घी में इसे बना रहे हैं। अगर आप बिना व्रत के बनाते हैं तो आप इसे कुकिंग ऑयल में बना सकते हैं। मीडियम फ्लेम पर इन सबको थोड़ा सा हम पका लिए हैं। और अब हम यहाँ पर ले लिए हैं एक कच्चा आलू। कच्चा आलू को हम छिलका निकाल कर इसे मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। और अब इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। और आलू को भी हम चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर डेढ़ से दो मिनट तक पकाएंगे। और थोड़ी देर पकाने के बाद आप देख सकते हैं आलू हमारा हल्का सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसी स्टेज पर इसमें डालेंगे साबूदाना। तो साबूदाने को हम भिगोकर आधे घंटे के लिए छोड़ दिए थे। आधे घंटे के बाद इसे हम पानी में से निकाल लिए हैं। तो इसे हम आधे घंटे के लिए भिगोए हैं। अगर आपको जल्दी में बनाना है, नहीं भिगोना है, तो आप इसे सिर्फ धुल कर भी बना सकते हैं। तो अगर धुल कर बनाएंगे तो इसे पकाने में थोड़ी सी टाइम लगेगा और भिगो कर बनाएंगे तो ये जल्दी पक जाता है। तो इसे डालने के बाद हम एक बार इसे चला लिए हैं और अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पर हम आधे कप साबूदाना डाले हैं, तो आधे कप साबूदाना के लिए हम इसमें तीन कप पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसे हम एक बार चला लेंगे। पानी आप इसमें थोड़ा ज़्यादा या कम कर सकते हैं, आपको जैसा इसका कंसिस्टेंसी रखना है, गाढ़ा या पतला जैसा रखना है, उसके अनुसार से आप पानी थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसे डालने के बाद अच्छे से हम चला लिए हैं। और अब हम यहाँ पर कर देंगे गैस के फ्लेम लो और लो फ्लेम पर ढक कर इसे दो से तीन मिनट तक हम पकने देंगे। तीन मिनट के बाद इसका हम ढक्कन हटाकर इसे हम एक बार अच्छे से चला लेंगे। और ये देखिए साबूदाना हमारा हाफ कुक हो गया है। तो अब हम इसी स्टेज पर इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर और साथ में ही हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और एक चौथाई छोटा चम्मच ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च पाउडर और स्वाद के अकॉर्डिंग सिंधा नमक। इन सबको डालने के बाद इसे हम एक बार अच्छे से चला लेंगे इस तरह से। और इसके बाद हम गैस के फ्लेम कर देंगे यहाँ पर मीडियम और मीडियम फ्लेम पर इसे ढक कर दो मिनट तक और पकाएंगे। और ये देखिए दो मिनट हो चुका है तो अब इसका हम ढक्कन हटा लिए हैं और ढक्कन हटाने के बाद इसे हम चला लेंगे। और ये देखिए साबूदाना हमारा गाढ़ा हो गया है और अच्छे से ये पक भी गया है। और आपको मैं दिखाती हूँ, ये देखिए जब साबूदाना इस तरह से ट्रांसपेरेंट दिखने लगे, इसका मतलब साबूदाना हमारा अच्छे से पक गया है, आप देख सकते हैं। तो अब इसी स्टेज पर हम इसमें डालेंगे रोस्ट किया हुआ ड्राई फ्रूट। तो ड्राई फ्रूट में हम ले लिए हैं मखाना, काजू और बादाम। इसे हम हल्का भून लिए थे यानी कि रोस्ट कर लिए थे। इसे लास्ट में डालिएगा और जैसे इसे डालते ही हम गैस के फ्लेम बंद कर दिए हैं, क्योंकि ये इसे लास्ट में डालने से क्या होगा ना, इसका क्रंच बना रहेगा तो खाने में अच्छा लगेगा। तो ड्राई फ्रूट डालने के बाद इसे हम एक बार अच्छे से चला लिए हैं और ये हमारा बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सा साबूदाना के खिचड़ी बनकर तैयार है। तो गैस के फ्लेम बंद करके इसे हम नीचे उतार लेंगे और गर्मा गर्म इसे सर्व कर लेंगे। और इस हेल्दी और टेस्टी खिचड़ी को खा कर ना मज़ा ही आ जाएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद।